Heinrich Klaasen तेईस करोड़ में रिटेन हो गए, ऐसा मतलब सुनने में आया। देखिए क्रिकबज़ और क्रिक इन्फो ने रिपोर्ट कर दिया तो मैं मान रहा हूँ सही होगा। आ, तो उनको तीन सौ अड़तीस परसेंट का रेज मिला है। आपको मिला कभी वैसे तीन सौ अड़तीस परसेंट का रेज कि एक साल आप पाँच सवा पाँच करोड़ में हो? मतलब आप तो मैं भी सब खुश हो जाएंगे पाँच सवा पाँच करोड़ रुपए कोई दे दे तो। पर अगर सवा पाँच के सीधा हो जाए सडनली सब तेईस करोड़ तो आप कहोगे अरे मज़ा आ गया है। तो तेईस करोड़ रुपए ऑफिशियली, मतलब ये वो वाला है जो कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर साइन होगा, ट्राईपार्टाइट कॉन्ट्रैक्ट होता है I P L team और प्लेयर टीम और जो I P L की गवर्निंग काउंसिल रहती है उनका तीनों का मिलकर आपका एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो उस पर तेईस करोड़ लिखा जा चुका है, if reports are to be believed. तेईस उनको मिले। पैट कमिंस की टीम फाइनल पहुंचाई उन्होंने, तो उनको थोड़ा सा डिमोशन किया गया, उनको उनका बोनस काट लिया है, तो उनको अट्ठारह करोड़ में रिटेन किया, जबकि बाईस बीस दशमलव पाँच में थे वो। और अभिषेक शर्मा को भी बहुत बड़ा रेज मिला है, साढ़े छः में थे शायद, अब वो चौदह करोड़ में उनको रिटेन किया गया है, तो उनको भी एक सौ अट्ठारह प्रतिशत का रेज मिला है। तो बोनस काफ़ी मिल रहे हैं। पर सच ये है कि पचपन करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। Now you are asking this question, how is it possible? ये तो कहा गया था अट्ठारह चौदह ग्यारह, ये आपके पहले तीन रिटेंशन है, फिर अट्ठारह और चौदह कुल मिला के पचहत्तर करोड़। तो पचहत्तर करोड़ रुपए का तो ये तो जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो तो ऐसे होना चाहिए था, लेकिन ऐसा है नहीं एक्चुअली। सच्चाई ये है कि आपको पचहत्तर करोड़ रुपए जब दिए गए, आपको कहा आपका जो मन करता है आप करो भाई, आप एक किसी को पच्चीस देना चाहते हो दे दो, तीस देना है दे दो, लेकिन अब जब तीस आपने दे दिए तो फिर आपके पास बचे पैंतालीस करोड़ रुपीस। अब उसी में से आपको अपने पांच खिलाड़ियों को, बाकी जो चार खिलाड़ी हैं उनको आपको रिटेन करना है, कैप खिलाड़ियों की बात कर रहा हूँ, तो आपके पास है तो पचहत्तर करोड़ रुपए ही, आप पचहत्तर करोड़ से ज़्यादा नहीं दे सकते हैं। सो let's remember this कि जब पचपन करोड़ रुपए आपने दे दिए तीन खिलाड़ियों को, तो बाकी दो को रिटेन करने के लिए आपके पास अब सिर्फ बीस करोड़ रुपए बचे हैं, जो कि जो स्लैब्स बने तो उस हिसाब से बत्तीस करोड़ हो सकते थे, अट्ठारह और चौदह, पर वो नहीं है। अब आपके पास सिर्फ बीस करोड़ है, और जो सुनने में आया वो ये है कि ट्रेविस हेड और नीतीश कुमार रेड्डी को भी इन्होंने साइन कर लिया है। तो इन्होंने टोटल पचहत्तर करोड़ रुपए खर्च कर दी हैं, जिसके अंदर Heinrich Klaasen है तेईस करोड़, वाओ, और फिर पैट कमिंस, उनके बाद अभिषेक शर्मा, और फिर ट्रेविस हेड और नीतीश कुमार रेड्डी। अनक्लोज्ड अनडिस्क्लोज्ड अमाउंट्स है, पर वो दोनों के मिलकर बीस से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। तो ये बड़ी स्पष्ट बात हो चुकी है। तो पचहत्तर करोड़ रुपए आप किसी भी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। So that is done, that's point one. लेकिन इससे ना दो चीज़ें खुली हैं। एक तो ये कि तेईस करोड़ रुपए क्यों भाई, मतलब ऐसा क्या है कि तेईस करोड़ रुपए का जो गेम है तो is he going to be the most expensive player? हो सकते हैं, लॉजिक है कि भाई तेईस करोड़ कोई क्यों ही लेगा, क्योंकि जैसे ही आप मान लीजिए एक ही कोई रिटेंशन है और आपके रिटेंशन में से आपने ले लिए पच्चीस करोड़ रुपए कि भाई हम तो पच्चीस करोड़ रुपए ले रहे हैं, आ, तो आपकी किटी में से पच्चीस चले गए, पर जाने तो अट्ठारह ही थे ना, तो आपने सात करोड़ का किटी को नुकसान कर दिया। अगर आप पाँच ले रहे हैं और उसमें आप इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो किसी को कोई खास नुकसान नहीं होता है, प्लेयर्स की अपनी मर्जी है रुके या ना रुके। पर जैसे ही आप किसी एक या दो को रोकते हैं, एक ने पच्चीस ले लिए, दूसरे ने बीस ले लिए, आपके चले गए पैंतालीस करोड़ रुपए हैं, तो अगर चौवालीस पैंतालीस करोड़ रुपीस चले गए तो फिर आपके खिलाड़ी तो इकट्ठे नहीं हुए हैं, पर आपका एक मेजॉरिटी सम जो है वो जा चुका है। सो उस तरीके से फिर ऑक्शन जो है आपकी थोड़ी स्ट्रैटेजी ख़राब हो जाती है क्योंकि पैसे उतने नहीं बचते हैं। आ, तो एक तो ये बात है आ, कि क्या वो सबसे महंगे हो सकते हैं, आ, और ये भी बात है कि जो पर्पसली लीक की गई है ये स्टोरी, इसका अर्थ क्या ये तो नहीं है कि बाकी जो खिलाड़ी हैं उनकी ईगो से थोड़ा खेला जाए, क्योंकि बहुत खिलाड़ी ऐसे भी सोच सकते हैं कि I want to be the most expensive player. ऐसा कैसे हो सकता है कि Heinrich Klaasen तेईस ले रहा और मैं सिर्फ अट्ठारह लेता हूँ, मेरा नाम तो एक्स वाई जी है, मेरा नाम तो कोहली है या रोहित है या बुमराह है या सूर्य है या ऋषभ पंत है या श्रेयस अय्यर है या शुभमन गिल है या राशिद खान है। I mean कोई भी हो सकता है ना जो कहे कि मुझे बनना था इस लीग का सबसे एक्सपेंसिव प्लेयर, Heinrich Klaasen कैसे हो सकते हैं? पीपल से कि ego does not play a role, but I must tell you it does play a role. So don't be surprised, and you heard it here on AakashVani कि don't be surprised कि कोई एक बंदा आपको नजर आए कि सडनली वो पच्चीस करोड़ रुपए में रिटेन हुआ है, फिर हो सकता है कोई सत्ताईस करोड़ में रिटेन हो जाए, and I will start thinking ये हुआ क्या है सडनली। ये जो सनराइज हैदराबाद ने बड़ा प्यार से जो लीक किया है स्टोरी, क्योंकि क्रिक बज़ और क्रिक इन्फो में आ गई है तो मैं ट्रस्ट कर रहा हूँ कि ये मतलब एक्चुअली स्टोरी जो है वैलिड है और वेरीफाइड और लेजिट है। तो आने वाला समय जो बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है because they have thrown the cat amongst the pigeons. अब ईगो पे आ गया मसला कि सबसे महंगा खिलाड़ी I P L twenty twenty five में कौन होने वाला है। आ, अच्छा, एक आखिरी चीज़ आपको बता के जाता हूँ कि आ, एक तरीका वैसे ये भी होता है कि किसी को आप ज़्यादा पैसे देना चाहते हैं तो डिस्कस नहीं करते लोग, पर सच्चाई है कि कॉन्ट्रैक्ट में आप एक एक्स अमाउंट लिखते हैं जो कि जैसे अट्ठारह चौदह ग्यारह अट्ठारह चौदह, लेकिन आप साइड में एक और कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। अब वो कॉन्ट्रैक्ट किसी के लिए भी हो सकता है, जैसे अगर आप जे एस डब्ल्यू के साथ हैं, hypothetically, I am not saying कि उन्होंने कुछ किया है ऐसा, जे एस डब्ल्यू हो सकता है वो अपने आप को आपको पेंट का एम्बेसडर बना दे साथ में, और आपको कहे चलो जी ये पैसे आपके एक्स्ट्रा हैं, ये इसके साथ के हैं, पर हमने आपको एक नया रोल दिया है उसके लिए आपको हम दस करोड़ रुपये और देते हैं। तो suddenly you can actually make a contract which is much bigger. पर जो I P L का कॉन्ट्रैक्ट, जो ट्राईपार्टाइट कॉन्ट्रैक्ट है, उसको आप उतनी फिगर में रखते हैं जिससे आपका बजट खराब ना हो। uh, तो ये होता है, ऐसा नहीं कि आप नहीं कर सकते हैं, ज़्यादा पैसे नहीं दे सकते हैं, uh, पर कॉन्ट्रैक्चुअली अगर आप देंगे तो फिर वो जो बजट है वो हिल जाता है, पर वो हिलने वाला है, बता रहा हूँ मैं आपको। Like share subscribe comment, notification घंटी बजा देना और बता देना कमेंट सेक्शन में कि इस बार सबसे महंगा खिलाड़ी कौन सा होने वाला है, रिटेंशन और otherwise. Is it going to be Heinrich Klaasen?